Hello students, I am class 10, THINCRT, exercise 12.2, question number 8 to 14 समझेंगे, areas related to circles, वृतों से सम्भंदिछ चेत्रफल I hope you like my videos, if you like my videos, please like, share and subscribe देखे, इस chapter के लिए formula मैंने अल्रोडी पिछले वीडियो में समझाई रखा था, तृरिज्या खंड का चेत्रफल, theta upon 360 pi r square वृत्खंड का चेत्रफल, theta upon 360 pi r square minus r square upon 2 sin theta, and चाप की लंबाई theta upon 360 2 pi r, ठीक है, अब question number 8 हम देखता है, question number 11, 15 meter, भुजा वाले एक वरगाकार घास के मैदान के एक कोने पर लगे, खुटे से एक घोरी को 5 meter लंबी रसी से बान दिया गया है, ग्याद करे, मैदान के उस भाग को या रसी को 5 meter से 10 meter कर दिया, तो क्या करेंगे, एक वर समझना question, हमारा ये मैदान है वरग क्या कार का, जिसकी बुजा कितनी है 15 meter, हमें कह रहा है कि आप एक रसी से घोरे को बांद रहे हो, जो कि 5 meter cover कर रहा हो, तो तो तुम्हें इस area का चेत्रफल निकालना है, second point में कह कि अगर 5 meter की जगह तुमने 10 meter का रसा ले लिया, तो कितने cover करेंगे area, वो कितने दूर तक चर सकता है, अब सबसे पहले हम देखते हैं, यहां दो चीज़े हम लगा सकते हैं, एक तो देखो कि यह वरित का क्या है, वरन फोर्थ है, चतुर थान्स है, quadrant जिसे कह रहा है, यहा कितने degree की होते है, 90 degree, और इसने हमें दे रखा, 5 meter थो हमने वही कर लिया, r is equal to 5 meter, theta is equal to 90 degree, दें त्रिजिया खन का चेतरवल, theta upon 360 pi r square, हमने value रख दिया, 90 upon 360, pi की value question कह रहा है, 3.14 लो, हमने ले लिया, 3.14 into r अमारा क्या 5, अब भी यह cancel करोगे, 1 upon 4, 4 से 3.14 cancel कर देंगे, ना 1.57 into 25, 1.57 into 25 upon 2 multiply अब करोगे, तो 39.25 upon 2, 19.625 meter square, that is the answer, second question वहां में कह रहा था, कि क्या 5 meter की जगत, तुम्हें 10 meter की रशी ले ले लेनी है, तो हमने बताओ कि कितना area बढ़ा, जब 5 meter यह था, और मैंने बढ़ा लिया, 10 meter करा, तो कितना area बढ़ रहा है, इस बढ़े इस यह क्योंकि वर्ग था, तुरिज़ अखन का चेतरफल, theta upon 365, r square, theta क्या है, 90 upon 365, 3.14 into r square, cancel out करा, आमने देखा क्या, 3.14 into 25, अचा, cancel देख लेना, 1994, 360, 4 से 100 को cancel क्या, 10 का स्कार 100, 25, 3.14 into 25, क्या निकल रहा है, 3.14 into 25, 78.5 meter square, अब बताना कि चरे जा सकने वाले चेतरफल, या चेतरफल में व्रिधी कितनी हो रही है, तो अगर नए चेतरफल, स्टैन वाले में से मैं 5 वाले को माइनस करूँ, तो हमारा अंसर आजाएगा, 58.875 meter square, next question, question number 9, एक वृताकर ब्रूच, चांदी के तार से बनाया गया है, question देखना, हमारे पास ये ब्रूच है, उसमें गह रहा है, तो हमें तीन, दो चीज़े पूछ रहा है, पहला पूछ रहा है कि इसमें मैंने कितना चांदी का तार लगा है, याद रखना चांदी का तार इस वृताकर ब्रूच में भी लगा रहे हैं, और पांच व्यास में भी लगा रहे है, दूसरा पूछ रहा है कि प्रते इन चानदी ना चतर हतुब भख़वृ ऐस प्रित प्लस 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 यसे सबाइब करना अगर अगर फिंटू डियनुट करते लिए करोगे 2 से 2 गया 750 35 225 110 प्लस 535 अगर मुलिटिप्लाइब करो तो 175 अगर इन दोनों को एड़ कर दो आर हमारा क्या 35 अपॉन टू तरीजिया अखन का छेत्रफल थीटा अपॉन 360 पायरेस का एरिया ओफ सेक्टर हमने थीटा की वैल्यू रख देनी है 36 अपॉन 360 और पाय कितनी है 22 अपॉन 7 और र की जगर रख देना है 35 अपॉन 2 आप देखो कैसे कट करे हो 30 से 6 से 360 10 होगा 75 अच्छा हमने क्या किया पहले इसे कैंसिल कर लिया 5 तू जा 10 5 7 जा 35 7 7 कैंसिल और यहां जो 2 हो रही है 2 11 जा 22 अब देखो क्या क्या हो रहा हमारे पास 11 इंटू 35 मल्टिप्लाइ करो 385 उपॉन 4 दाट इस यो आंसर ओके next question एक छत्री में 8 ताने है चाता अम्रेला है उसमें 8 ताने है ठीक है जो बड़ाबर दूरी पर लगे हुए है छत्री में 45 सेंटीमीटर त्रिजिया यह हमारा आर इसने दे रखा एक सपाट वृत मानते हुए इसकी दो क्रमागत तानों के बीच अगेन हमें क्या निकालनी है त्रिजिया खनका चेतरफल इसने हमें आर तो क्लियर ली क्या दिया कि 45 सेंटीमीटर है थीटा कैसे फाइंड करें फिर से हम वही काम करेंगे कि एक वृत में कितने का 360 अपॉन दिग्री देन थीटा इस उकल तो 45 और इस उकल तो 45 सेंटीमीटर में दे रखा है देन दो तानों के बीच का चेतरफल थीटा अपन 360 पाई आर स्कॉर थीटा हमारा 45 360 पाई आर स्कॉर आर 45 था 45 एट जा 368 हो गया तो फोजा एट 211 अब देखो कुछ नहीं कर रहा है तो क् 4 x 5 कर देना that means 20 20 25 ठीक और इदर हमारे पास 11 था फिर मल्टिप्लाइ कर लिया 22 275 पॉन 28 सेंटीमीटर स्कॉर दाट इस यो आंसर नेक्स्ट कोस्टन किसी कार के दो वाइपर हैं परस पर कभी आच्छादित नहीं होते प्रतेक वाइपर की पत्ति लंबाई 25 सेंटीमीटर ह तो हमें कह रहा है कि यह कितने चेतरफल को साफ कर पाएगा बताओ देखा दो वाइपर है एक यह जा रहा है एक इधर से जा रहा है हमें कह रहा है कि एक दोनों से नहीं टकरा रहा है यह कितने सीसे को साफ कर देगा थीटा इसमें 115 दे रखा है आट 25 दे रखा है अब देना है आर इस इकोल टू 25 संटीमीटर थीटा इस इकोल टू 115 डिग्री अब साफ होने वाले चेतरफल क्या है तू इंटू त्रिज्याखंट का चेतरफल टू इंटू थीटा पॉन 360 पाई रस्कॉर थीटा हमारा क्या है आप क्या आउट करोगे तू से मैंने पहले क्या आउट किया तो 180 आया अब क्या कर रहें 5 से कट रहें 5 से नीचे 36 उपर 23 अब 36 किस से कैंसिल होगा 2 से 18 11 अब कुछ नहीं कट रहा 23 इंटू 11 इंटू 25 25 अगें 5 5 जा 25 तू से एक बढ़ा आगे 6 तू 3 जा 6 2 इंटू 3 कर लें है 6 25 इंटू 23 इंटू 11 सब को मल्टिप्लाइ हमने कर लिया तो क्या रहा है 158125 अपॉन 26 सेंटीमेटर स्काइब जहाजों को शमुद्र में जलस्तर के नीचे स्थित चटानों की चेतावनी देने के लिए एक लाइट होस 80 डिग्री कौन थेटा में दे रहा है वाले एक तृज्याखन में 61.5 किलोमेटर की दूरी तक एक लाल रंग का प्रकास पे लाता है शमुद्र की उस भाग का चेतर होस पे आप हो 80 डिग्री का एंगल बन रहा है ठीक है और यह लंबाई कितनी है 16.5 किलोमेटर हमें आर दे दिया थीटा दे दिया तो कहरा बताओ यह कितने डिग्री मतलब कितने चेतरफल तक ही अपना साउंड दे जा चेतावनी दे सकता है तो क्या करेंगे थीटा है एक आर है 16.5 अगें दिया घंका चेतरफल अपना सेक्टर थीटा अपन 3.65 इसका कर लिए 5.25 और 16 को एक बढ़ागे 17 से मुल्टिप्लाई कर लो 272 अब क्या कर लेना है इन सब को मुल्टिप्लाई कर लेना है 6.28 इन्टू 272.25 अपन 9 आप मुल्टिप्लाई करोगे 179.73 अगर इसे डिवाइड करना तो 189.97 किलो मीटर स्कॉर्ड यहां हमारी किलो मीटर में थी तो यहां एरिया क्या जाए रहा है किलो मीटर स्कॉर्ड में एक गोल मेज पोस्ट पर 6 समान डिजाइन बने हुए हैं जैसा कि आकरिती में है यदि मेज पोस्ट की 38 सेंटीमीटर है तो 0.35 रुपे प्रतिवर्ग सेंटीमीटर स्कॉर्ड की दर से डिजाइन को बनाने में खर्च ग्याद करनी है देखो यह डिजाइन है हमारे पास ठीक है छे है 1 2 3 4 5 6 हमें कहरा कि इस डिजाइन को मैंने बनाया है और एक सेंटीमीटर स्कॉर में खर्च ओडिया 35 पैसे तो कुल कितने खर्च हो रहे हैं अगर आप थोरा सा दिमाग लगा आर इसने हम में दे रखा है थीटा हमारे पास दिवाइड करोगे 60 डिग्री और इस उकल तो 28 सेंटीमीटर देन छे डिजाइन का चेत्रफल नाट मिन्स रित्कंड का चेत्रफल रित्कंड का चेत्रफल अमने क्या पड़ा है 3 upon 365 स्कॉर मानस र स्कॉर वाइड 2 साइन थिटा 6 से मल्टिप्लाइग किया थीटा क्या है 60 पॉन 365 है 22 upon 7 और र है 28 का स्कॉर कर लिया हमने साइन 60 की वैल्यू क्या होती है रूट 3 by 2 वैल्यू रख दिया अब देखो कैंसिल क्या किया 60 upon 361 by 6 होगा 7 4 जा 28 और यहां भी 2 से मैंने कैंसिल किया 28 को 14 27 जा 14 अब क्या क्या बच रहा 6 को मारा बाहर चली रहा क्योंकि 6 रित 3 की वैल्यू कोश्चन में दे रखा 1.7 तो हमने रख लिया 1.7 अब इस 6 को एंट्री करोगे तो यहां भी मल्टिप्लाई होगा और यहां भी होगा तो 6 इंटू 1 by 6 88 इंटू 28 मानस 6 इंटू 196 इंटू 1.7 अब इसे 6 से 6 कैंसिल हुआ इसे मल्टिप्लाई करो 2464 इन सब को क कि अगर एक सेंटीमीटर स्कॉयर में खर्च हो रहा है कितना 35 पैसा तो कुल डिजाइन में कितने खर्च हो रहा है हमने लिखा 1 सेंटीमीटर स्कॉयर का खर्च हमने मल्टिप्लाई कर लिया 162.68 रूपीस आंसर नेक्स्ट कोश्चन निम्लिकित में सही उत्तर चुनिया है कोश्चन देखना क्या कह रहा है त्रिज्या आर वाले व्रिद के उस त्रिज्याखन का चेतरफल जिसका कोण पी डिगरी है निम्लिकेत है हमारे पार चाल फॉर्मूला लिखा नॉर्मली त्रिज्याखन का चोड़ चेतरफल हमने क्या पढ़ाया तो थीटा अपॉन 360 यहां है और कहीं नहीं है लेकिन पाई आर स्कॉइर होना चेह नहीं है यह एक option होई नहीं सकता अब इन दोनों पर पहुंचते हैं यहां भी 180 है नेवा पॉसिबल पाई आर स्कॉइर तो है लेकिन यह 180 है अब आप यहां देखो कि अगर इस कोश्चन में मैं यहां 2 से 20 और यह 2 पाई रसक्राइब तो दी हमारा क्या हो जाएगा अंसा थैंक यू सो मुच गाइज आप यू लाग मैं वीडियो इस प्लीज लाग मैं वीडियो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब थैंक यू सो मुच प्लीज